ये सबसे हम्याइब पास 15 ki4 ऌाटी लीनेट की ये मोच करेंगे सबसे पहले हम क्या करनेंगे ये उसको हम सीधा कर लेंगे और कहां बर है कहीं सबस्के अच्छ कर देंगे और उसके इसके नड़ दाले ये हमने 7 नंबर ga आज औरीजिनल नौमैक्स पेपर लिया है इसको हमने किस तरह से काठा है इसकी कोर के हिसाफ से काठा है अगर इसकी को की बात करें तो इसकी जो को की लेंद्थ है वह है चार इनची 6 सूथ यानिके 12 सेंटीमीटर और इसके अंदर की चुड़ाई है वह है एक इनची 2 सूथ यानिके 3.2 cm जो हमने पेपर काट खुछ इस तरह से काटा है यह पर हमने डेढ़ि इंची ले दिया है और यहां पर इसके फोड़ाई है उसके एस pewno बड़ा लिया लिया की आप देग सकते हैं यापर यह यहां मैंने पेपर काटा है एंची लगबग और यह बीच की चोड़ाई यह वाली और यहां वाली तो यह कुछ इस तरह से पैपर आजाएगा ठीक है और उसके बाद यह जो हमने चीजे काटी है यह किस तरह से काटी है इसकी कॉर है जितनी की लंबाई का है औरश के वार मिसको इस तर्हा जा यहां से आपर काट लेगे कितना कर यहां तक घऑंगें बीच यहां तक पुर्ण भरत ilis के हम यह काट यहां से आप सतनबर का औरिजनल लो मैक्स पेपर यूज कर रहे हैं लेकिन जब सक्षान ठोकेंगे तो यहां पर कटने का डर रहता पेपर का तो इसके नंदर हमें 10 नंबर का पेपर डालना चाहिए लेकिन उससे अच्छा हमारे बिकल भी है कि एसके अंदर हम दो पेपर डाल रहे तो यह हम इसके अंदर साथ नंबर की औरिजिनल ग्रीन स्टीट भी यूज कर रहे हैं इन दोलों पेपर को हम लगाएंगे तो अगर एक पर आगर बाई चांस फट भी जाता है तो दूसरा पेपर सपोर्ट करेगा लेकिन अगर दसका डालेंगे तो फट कि और इस तरह सेट कर देंगे और ऊपर से यह वाला पेपर भी लगा देंगे इसका जोइन हम ने यानज लिया है तो इस वाले का जोइन हम इIdhर कर देंगे तो यह हमारी कैसट कुछ इस तरह की आई है और उसके बाद यहाँ पर हम लगड़ी लगा देंगे क्योंकि जब हम क्वाइल बनाएंगे तो यह अंदर कुछ आ सकता है तो इसलिए हम इस पर अंदर बांस की खपच्ची लगा रहे हैं और बाद में इसको निकाल लेंगे और यह जो पेपर है इसको इस तरह से चिपका देंगे कुछ इस तरह से तो यह हमने कुछ इस तरह से पेपर चिपका दिया यह पेपर हमने बड़ा इसी लिए काटाता ताकि अब हम क्वाइल बनाएंगे तो यहाँ पर तार जो है इसकी नीचे गुना आ जाए इसको यहाँ प कंपनी का तो इससे हम इसकी रिवाइंडिंग करेंगे तो हम बाइंडिंग स्टार्ट करते हैं यह हमारे पास एक नंबर का स्लिप का टुकड़ा और इसको हम यहां पर बांध लेंगे और हमें लेना हुआ एक साफ सा कपड़ा और अब हम बाइंडिंग स्टार्ट करते हैं एक, दो, दिन, चर, पास, C, साच, आठ नो दस ग्यारह बारह अरफ पालिस और चास और यह हो गई पचास टंस और पचास टंस के बाद हम क्या करेंगे एक लगड़ी का गुटका लेंगे ऐसा गुटका लेंगे जो इसके अंदर फिरी रहे और इसको ठोक लेंगे कि वाइल जिकनी ठोक के बनाएंगे उतना ही अच्छा रहेगा कि अच्छा कि अच्छा कि पचास टंस हो गई है अब दुबारा से बनाते हैं 51 कि बावन कि त्रेपन चोवर अच्छपन तो यह जो पेपर है यह थोड़ा मैं परशान कर रहा है इसको भी चिपका देते हैं सब्सक्राइब ओपन्ट सब्सक्राइब अच्छावन राखावन तो प्रिया वारी सो टन्स हो चुकिए और उसके बाद फिर से इसको ठोकेंगे अच्छे तरह से जितना ठोक लेंगे कौाइल इतनी ही बहतर रहेगी कि इनको लूजिंग हो जाएगी तो फिर अगली वाली कौाइल बनाने में बहुत ही दिक्कत हो जाएगी और अब हम आगे की टन्स डालना इस्टार्ट करेंगे तो इसी तना से हम पूरी कौाइल बना लेते हो फट फट से 58, 69, 60, 61, 62, 63, 64, 65 यह हो गई इसके अंदर 465 टन्स जितनी हमें डालनी थी इतनी टन्स कंप्लीट हो चुकी है अब हम इसको ठोक देते हैं तो फ्रेंड्स ही हमारी कौाइल कंप्लीट हो चुकी है इसके अंदर हमें 465 टन्स डाली है 19 नमबर के कोपर वायर से कौाइल कंप्लीट हो यह वायर को हम कट कर देंगे यहाँ पर हमने तार को काट दिया है चाहे तो हम बिना तारवों काटे भी बना सकते थे लेकिन उस कंडिशन में हमें क्या करना होता कि एक बार कौाइल हमें सीधी बनानी पड़ती जिस तरह से यह बनाई है फिर एक कौाइल उल्टी बनानी पड़ती लेकिन अब हम सारी कौाइल सीधी ही बनाएंगे जिस डारेक यहां पर हम बान देंगे क्योंकि यहां पर हमें कोईल बनानी होगी यह पेपर बाद में परशान करेंगा नहीं तो कि यहां पर यह हमने इसको बांग दिया है और अब यह वाली जो हमने फच्ची लगाई थी इसको निकाल लेंगे लिए यह इस तोड़ागाप आ यहां से एर पास होगी और कॉर तब यह कि ठंडी रहेगी तौब आए घानी रहे इसके पर दूबारा से पीपर लगाएं लगाएंगे यह वाना पे पर भी हमारा सैट होचुका जाएँ किये सब्सक्राइब कुद्सक्राइब बिश्कार ना लेकर के जाएगे पो मत कॉइस नहीं होई दिक्कत हो या जोल्टे वाले हाथ में अगर आप जिसका उल्टा है तो इसको सीध्य आदमें दिक्कत होती तो इसके अंदरे टन्स डालना में स्टार्ट कर देंगे और इसको भी हम से हम उसी तरह से बनाएंगे दो टन्स हमारी हो चुकी है कि तीन चार पाच 26 27 27 28 30 31 32 तो फ्रेंट यह हमारी चारो फिल्डर रेडी हो चुकी है सभी के अंदर हमने 465-465 टन्स डाली है अब हम क्या करेंगे यह यहां टक यह यहां तक यहां तक पूरा जड़त नहीं रखेंगे अभी यहां च्छोटा लग रहा होगा इस बाले को भी काट देने हैं नापके देखें ठीक है यह उपर सा जाएंगे पेपर काटने के बाद हम क्या करेंगे इस साइड का जो पेपर है उदर कर लेंगे उस साइड का पेपर को उदर कर लेंगे अगया और भीज मेंदर डाल देते हैं इस तरहांसे यहां पर आमे जगे बनानी होगी क्युंकि यहां पर नहीं होतीत कि वर मॉटी हो जाती हैँ और जब वो टाइट करते हैं तब ही जाकर वह कपजे चैनल पना लियर्ग तेहं पर आप देख सकते हैं और उसके बाद इसको हम धीरे धीरे ठोकेंगे कोई जल्दवाजी नहीं करें.. इस करेच नहीं लगने चाहिए क्यों कभी कभी कशा इसको लगाते हैं तो फिर इसको झा टाइट करते हैं फीड्ड अर्थ हो जाती है जो कि बहुत बड़ी प्रोब्लम क्रेट कर देती है विराल यह हमारा अराम से गुज गया उसके बद हम इसको हम इस तरह से दबा देंगे और इसको भी दबा देंगे अब इसको रखेंगे हम यह भी एक टेड़ी कीर है इस तरह से लगाएंगे इस नेट को लगा नहीं अपने आप में एक जंग है तो फ्रेंट यहां पर आपने से क्लैम भी लगा दी है और जो पेपर यह फाल्टू पेपर इसको भी कड़ कर दिया है और इसके कनेक्शन भी कर पर आपको समझा दो आपके समझ में अच्छे से आजाएगा यह इसका अंदर वाला सिरा पहला सिरा जिसके हमने लीड बना दी है और इसका जो दूसरा सिरा है यह वाला इसको हमने अगली फील्ड के लाश्ट वाले सिरे में मिला दिया है जोइन लगा दिया है और इस वाल हम यहां पर पर आ गई है इसको अंदर हमने लगा रख को एक important ृव्य जरूर जो क्योंक тебя ईसा होता है अक्सर कि इसके अंदर जो है अर्थिंग हो जाती है यहां से यहीं से रोती है और कहीं से नहीं अई होती है यह कर देते हैं कि ताइड हो गया दूसरों ये इसी तरह से यहां पर कि रिडियो हो गया हम से उपर भी मैं यहां पर कॉटन टेप लगा देते हैं तो हैं अब इसके बाइंडिक कंपलीट हो चुकिह अब इसके ओपर आम बादी डालेंगे लेकिन बादी डालने से करेंगे कि कि अंदर आर्थिंग बगयरा तो नहीं है यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इस पार्टिंगा आपको दिख रही होगी अब अब लगार नहीं तो बिल्कुल ऑके हैं आप सुपर हम बारणिट डालेंगे तो यह हमारे बार पर कंपनी का वार्निश को ताकि जो इसके वायर अच्छे तुरा से सेट हो जाएं यहाँ पर आम बिल्कुल भी कंजूूसी नहीं करेंगे क्योंको यह रोटेट होगा भूमेंगा तो फिर जो है बानिश में अगर दिक्क्त होगी कम होगा तो अच्छे तब इसे इतना नकाल आने में बहुत ज्यादा मेहनत लगी है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने को मिलती रहें